Hey dear students, welcome back to our channel once again. Students, जैसे कि आप जानते हैं प्रीवियस लेक्चर में अब तक हमने अपने चार अप्रोचेस टू इकोलॉजी को समझ लिया है। कौन से हैं वो चार approaches? These are anthropocentrism, biocentrism, ecocentrism and ecofeminism, जो अब तक के बड़े ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट रहे हैं। I hope आपको कॉन्सेप्ट्स जो है वो क्लियर रहेंगे। इन केस कोई डाउट होगा तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको लेक्चर समझ में आया तो लाइक, शेयर और कमेंट तो ज़रूर करना कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, आपको कुछ चेंजेस चाहिए, उस हिसाब से हम जो है वो बच्चों चेंजेस लाएंगे आपके लिए डेफिनेटली। आज का हमारा जो है टॉपिक, जैसे मैंने आपको कहा था, ये टॉपिक थोड़ी डीप स्टडी होने वाली है क्योंकि इसका नाम ही डीप इकोलॉजी है, तो उसकी स्टडी भी क्या होगी, डीप ही होगी। तो बात करते हैं आज डीप इकोलॉजी के बारे में, क्या है ये कॉन्सेप्ट, ये कौन सा एनवायरमेंटल थॉट है, कौन से एनवायरमेंटलिस्ट ने इसको इंट्रोड्यूस किया और क्या कॉन्सेप्ट कहता है हमको, इसको हम डिटेल में समझेंगे। तो डीप इकोलॉजी जो है एक ऐसा मूवमेंट है जो शुरू हुआ इन द ईयर 1972। 1972 में इस कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस किया गया था। एक नॉर्वेगन फिलोसोफर है जिनका नाम है आर्ने नईस। आर्ने नईस ने इस कॉन्सेप्ट को क्या किया, इंट्रोड्यूस किया, जिसे हम डीप इकोलॉजी मूवमेंट के नाम से जानते हैं। Now it can be defined as a social movement. क्या है ये? एक सोशल मूवमेंट है जिसका एम क्या है, towards a philosophical shift, towards a philosophical shift, namely that humans should stop viewing nature as a resource and begin to view it as something with inherent value. यानी ह्यूमंस जो नेचर की तरफ अपनी आंख गड़ाए बैठे हैं, ये सोच रहे हैं कि ये जो नेचर अवेलेबल है, जो रिसोर्सेज अवेलेबल है, ये तो हमारे लिए बने हैं। नहीं, इस सोच को बदलो और इस सोच को बदल कर आपको क्या सोचना है, it is something with inherent value, यानी कि हर एक चीज़ें जो अवेलेबल है उनके एग्जिस्टेंस के पीछे कोई ना कोई रीज़न या कोई ना कोई पर्पस है और वो उस गोल को अचीव करने के लिए ही बने हुए हैं। तो उसको अपने रिसोर्स के हिसाब से अपनी जागीर मत समझो, उनके एग्जिस्टेंस के पीछे कोई ना कोई रीज़न ज़रूर होता है। Now for deep ecologist, human beings are of equal value to all other parts of nature. Deep ecologist का कहना है ह्यूमन बींग्स जो है उनकी इक्वल वैल्यू है, इक्वल वैल्यू है। दुनिया में जितनी ही नेचुरल चीज़ें बनी हैं उनके साथ साथ ह्यूमन बींग्स भी बने हैं, तो उनका भी इक्वल इम्पोर्टेंस है। Nature must not be seen in regard to its utility to humans. अब नेचर को ये मत देखो कि नेचर से हम क्या कुछ ले सकते हैं, क्या कुछ अपने यूज़ में लेकर आ सकते हैं, तो नेचर को उस पॉइंट ऑफ व्यू से मत सोचो। It is the duty of humans to help sustain nature and not the reverse. ये हम इंसानों की ड्यूटी है कि हमको क्या करना है, नेचर को सस्टेन करना है, उसको मेंटेन करके रखना है, ना कि उसका उल्टा हमको करना है।
Society must restructure itself to reflect this. इस थॉट के ऊपर ध्यान देने के लिए अपने आप को हमको रीस्ट्रक्चर करना पड़ेगा, यानी अब तक जो भी चीज़ हम, अ, नेचर से ले रहे थे अपने बेनिफिट के लिए और नेचर को हार्म कर रहे थे, तो हमको वो एक्टिविटीज़ को क्या करना है, स्टॉप करके उस स्ट्रक्चर को रीस्ट्रक्चर करने की ज़रूरत है। यानी कि ऑल्टरनेटिव ऑप्शंस आप सोचो विदाउट नेचर को अफेक्ट किए। To help make the deep ecology concept more digestible and accessible to all. अब ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो हर किसी को डाइजेस्ट नहीं होने वाला था। स्पेसिफिकली जो एंथ्रोपोसेंट्रिक थॉट रखते हैं उनको तो ये कॉन्सेप्ट जो है वो डाइजेस्ट नहीं होने वाला था। In 1984, Arne Naess along with fellow deep ecologist Bill Dewell and George Session developed 8 fundamental principles of deep ecology. अब कुछ लोगों को ये बात डाइजेस्ट यानी हजम ही नहीं होने वाली थी, तो उन्होंने क्या किया, अपने साथ और दो साथीदार ले लिए और उनको बोल दिया चलो हम मिलकर इसके कुछ सर्टन प्रिंसिपल्स सेट करते हैं जो कि डीप इकोलॉजी के लिए ज़रूरी है और लोगों तक ये बात पहुंचाना भी ज़रूरी है। तो क्या है वो 8 प्रिंसिपल्स ऑफ डीप इकोलॉजी, वो हम देखेंगे। उसके पहले इस कॉन्सेप्ट को और अच्छे से समझ लेते हैं। अच्छा, 8 प्रिंसिपल्स जो दिए हैं हम उसको देख लेते हैं। They are intrinsic value, diversity, vital needs, population, human interference, policy changes, quality of life and obligation of actions. तो ये वो 8 प्रिंसिपल्स है जिसकी हम बात कर रहे हैं। डिटेल में हम इसको आगे समझेंगे, but these are the 8 principles which are the important aspect of deep ecology. Now example to understand the concept of deep ecology. अब आप बोल रहे हो कि मैम आप कब से डीप इकोलॉजी की बात तो कर रहे हो, कोई एग्जाम्पल देकर समझा दो। चलो एग्जाम्पल देते हैं। Imagine you are hiking in a forest. Deep ecology would suggest that you are not just a visitor or observer in that forest, but rather an integral part of it. आप हाइकिंग के लिए चले गए हो फॉरेस्ट में। अब डीप इकोलॉजी कहता है कि देखो भैया, तुम जो इस फॉरेस्ट में गए हो तो एक विजिटर और एक ऑब्जर्वर नहीं हो, उस फॉरेस्ट का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा तुम भी बन जाते हो। You and the trees, plants, animals and even the rocks are all interconnected and dependent on each other for survival. तो तुम जब यहाँ एंटर हो चुके हो ना इस फॉरेस्ट में, तो वहाँ पर एंटर हो तो वहाँ पर जितनी ही चीज़ें हैं सब आपस में क्या है, इंटरकनेक्टेड है, इंक्लूडिंग you. तो तुम किसी भी रिसोर्स को डोमिनेट नहीं कर सकते हो। Now, deep ecology advocates believe that every organism from the tiniest insect, deep ecologist का कहना है हर एक ऑर्गेनिज्म, चाहे वो कोई छोटे से छोटा इंसेक्ट क्यों ना हो, चाहे बड़े से बड़ा झाड़ क्यों ना हो, हर किसी की क्या है, इंट्रिंसिक वैल्यू है, हर किसी की इनहेरेंट वर्थ है। It deserves respect and protection. So when considering human actions that impact the environment, deep ecology urges us to consider not just the immediate consequences for humans, but also the broader ecological implication for all life forms. तो डीप इकोलॉजिस्ट कहते हैं ह्यूमन के एक्शंस से जब एनवायरनमेंट अफेक्ट होता है तो वो हमसे अर्ज करते हैं, विनती करते हैं, हमको कहते हैं कि तुम सिर्फ और सिर्फ टेम्पररी सोल्यूशन अपने लिए ढूंढ रहे हो, लेकिन इसका परमानेंट प्रॉब्लम जो फ्यूचर के लिए क्रिएट कर रहे हो उसकी तरफ आप ध्यान नहीं दे रहे हो। That is what this deep ecology means. Now what are the certain principles of deep ecology? पहला आता है तुम्हारा इंटरकनेक्टेडनेस, जो हमने इनहेरेंट वैल्यू पढ़ी है। तो basically deep ecology recognizes the intrinsic value of all living beings and emphasizes the interconnectedness and interdependence of all life forms with ecosystem. तो जो हमने पढ़ा ना जंगल में जब एंटर होते हैं डीप इकोलॉजिस्ट क्या बोलते हो, आप हो, प्लांट हो, ट्रीज है, एनिमल्स है, रॉक्स है, वाटर है, जो कुछ भी अवेलेबल है सब आपस में क्या है, इंटरकनेक्टेड है और हर किसी की लाइफ की अपनी अपनी क्या है, वैल्यू है, हर किसी के एग्जिस्टेंस के पीछे रीज़न है जो बहुत ही ज़रूरी है। वो है हमारा first point. It rejects the idea of humans as separate from और सुपीरियर टू नेचर। तो डीप इकोलॉजिस्ट बिल्कुल नहीं कहते कि तुम उस फॉरेस्ट में आ गए तो भाई तुम बड़े नवाब हो, बाकी सबको डोमिनेट करो। नहीं, तुम सुपीरियर नहीं हो, तुम इक्वल हो, ऑन पार हो सबके साथ में। Biocentric equality. Deep ecology advocates for a shift from an anthropocentric human-centered to a biocentric life-centered worldview. All living beings, regardless of their utility to humans, have inherent worth and deserve respect and consideration. तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि आप एंथ्रोपोसेंट्रिक सोच को क्या करो, शिफ्ट करो और बायोसेंट्रिक पर लेकर आओ, जहाँ पर हर एक लिविंग बीइंग की इम्पोर्टेंस है, चाहे वो आपके काम की हो चाहे वो आपकी काम की ना हो, हर एक लिविंग बीइंग्स रिस्पेक्ट डिजर्व करता है। सेल्फ रियलाइजेशन, डीप इकोलॉजिस्ट जो है वो कहते हैं they encourage individuals to explore their interconnected with nature and to develop a deeper understanding of their place within the natural world. यानी आप खुद से ही समझो कि आपका कनेक्शन नेचर के साथ कैसे बना है, क्यों बना है, इसकी डीपर अंडरस्टैंडिंग नेचुरल वर्ल्ड के साथ आपको खुद समझना ज़रूरी है। This involves recognizing the inherent value of non-human life forms and fostering a sense of empathy and kinship with all living beings. तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि आप अपनी इनहेरेंट वैल्यू अपनी भी समझो, नॉन ह्यूमन लाइफ की भी समझो, जो रॉक है, वाटर है, इनकी भी आप क्या समझो, इम्पोर्टेंस समझो, और उसी के साथ साथ you should develop a sense of empathy and kinship with all living beings. आप अपने आप को उसकी जगह रखकर सोचो कि अगर जब आप एक एनिमल को नुकसान पहुंचाते हो, अगर वही नुकसान आपको हो तो, तो फिर क्या होगा। तो ये होते हैं डीप इकोलॉजिस्ट जो कहते हैं सेल्फ रियलाइज करो आप खुद इस कंसेप्ट को, जहाँ पर आप एंथ्रोपोसेंट्रिक अप्रोच को शिफ्ट करके बायोसेंट्रिक की तरफ आते हो तो आप हर एक लिविंग बीइंग को इक्वली रिस्पेक्ट देते हो। Then you have ecological wisdom. Deep ecology promotes the recognition of ecological principles and process as a source of guidance for human behavior And decision making. तो यहाँ पर डीप इकोलॉजी बोलता है जो भी हमने प्रिंसिपल्स बनाए हैं ये आपके लिए, ह्यूमन के लिए क्या होना चाहिए, एक गाइड का काम कर रहा है, as a source of guidance. आपको गाइडेंस मिल रही है कि आपको जो है डिसीजन मेकिंग के लिए लाइफ के जो भी डिसीजंस लेते हो तो हमेशा ये याद रखो, लाइफ के मतलब अगर आपस में एक दूसरे से चीज़ें इंटरकनेक्टेड है तो उन सब के बारे में आपको ध्यान रखना है जब आप डिसीजन लेते हो। जैसे कि आपको एक फॉरेस्ट कर, कट करके वहाँ पर डेवलपमेंट करना है, तो जब आप ऐसा डिसीजन लेते हो तो क्या आप सोचते हो फॉरेस्ट की वाइल्ड लाइफ के बारे में, वो प्लांट्स के बारे में, वहाँ के लोगों को जो आपको हटाना पड़ेगा उनके बारे में, ये सारी चीज़ें आपको सोचनी है। उसे हम कहते हैं ecological wisdom. It emphasizes the importance of living in harmony with nature and respecting the integrity of ecosystem. तो ये सबसे ज़्यादा फोकस करता है कि आप इन हार्मनी, इन पीस जो है नेचर में जितनी चीज़ें अवेलेबल है उसके साथ रहो। Sustainability. Deep ecology advocates for practices and lifestyle that are sustainable and do not deplete or degrade natural resources beyond their regenerative capacity. Sustainability in simple terms, आप एनवायरनमेंट को हार्म नहीं कर रहे हो और आपके फ्यूचर जनरेशन को किसी भी चीज़ के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ करना ना पड़े। तो आपका जो रहन सहन है वो ऐसा रखो कि आप एनवायरनमेंट को अफेक्ट नहीं करते हो। This involves promoting conservation, renewable energy sources and a reduction in consumption. तो जहाँ पॉसिबल होगा आप प्रोटेक्ट कर पाओ तो एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करो, रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी का इस्तेमाल आप करो, लेकिन उसी के साथ साथ आपको क्या करना है, अपने कंजम्पशन को भी रिड्यूस करना है। ज़्यादा कोई चीज़ के कंजम्पशन से अगर नेचर अफेक्ट होता है तो आप अपने कंजम्पशन को रिड्यूस करो, ना कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए उसको और ज़्यादा एक्सप्लॉइट करो। Then we have diversity. Deep ecology celebrates the diversity of life on earth and recognizes the importance of preserving biodiversity. Deep ecology जो है डाइवर्सिटी को सेलिब्रेट करते हैं, जिसका मतलब है सिर्फ ह्यूमंस नहीं है, ह्यूमंस के अलावा कई सारे स्पीशीज़ है, तो ये डाइवर्सिटी हो गई, डिफरेंसेस है, वेराइटीज़ है जो कि हमारे पास इस प्लानट अर्थ पे स्पीशीज़ की अवेलेबल है। इन सबको प्रोटेक्ट करना, इन सबको प्रिजर्व करना भी हमारी जिम्मेदारी होती है। It opposes monoculture and promotes the protection of ecosystem and species richness. तो कहीं ना कहीं ये मोनोकल्चर को क्या कर रही है, अपोज कर रही है कि सिर्फ ह्यूमंस का रहना ज़रूरी नहीं है, उसके अलावा सारी स्पीशीज़ रह सकती है, प्रमोट करती है, इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट करना ज़रूरी है और सारी स्पीशीज़ का होना भी प्लानट अर्थ पे ज़रूरी है। Humans have no right to reduce this richness and diversity except to satisfy vital needs. तो ह्यूमंस को कोई हक नहीं बनता है कि वो अदर स्पीशीज़ को क्या करे, उनकी पॉपुलेशन को कम करे। Changes in policies. Significant change of life conditions for the better requires a change in policies. अगर आप कुछ पॉलिसी, पॉलिसीज़ में चेंजेस ले, लेकर आते हो, जैसे कि बेसिक इकोनॉमिक में लेकर आ गए, टेक्नोलॉजिकल आइडियोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स में चेंजेस लेकर आ गए, तो अपने आप आप क्या कर रहे हो, कहीं ना कहीं आप अदर स्पीशीज़ को, उनकी लाइफ को और नेचर को प्रोटेक्ट करते हो।
Appreciation of quality of life. The ideological change is mainly that of appreciating life quality rather than adhering to a high standard of living. अपने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को और ज़्यादा इम्प्रूव करने के लिए हम और ज़्यादा चीज़ें डिमांड करते हैं। तो आइडियल, आइडियली अगर आप देखें तो आपका बिलीफ ऐसा होना चाहिए कि आप नॉर्मल लाइफ भी जी सकते हैं विथ लिमिटेड रिसोर्सेज, लेकिन हमको स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ाना होता है तो हम नेचर को उतना ज़्यादा एक्सप्लॉइट करना शुरू करते हैं। तो these were the 8 principles of deep ecology जो आर्ने नाइस ने 1984 में अपने कुछ कंपेनियंस के साथ में मिलकर बनाया है। तो यहाँ पर जो है बच्चों हमारा आज का टॉपिक कंप्लीट होता है। मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट लेक्चर में, जहाँ पर हम शुरू करेंगे एक न्यू टॉपिक जो कि सस्टेनेबिलिटी के बारे में बात करता है। Till then stay tuned to our channel. Thank you very much.